Suryakumar यादव की कप्तानी में टीम इंडिया ने Bangladesh को क्लीन स्वीप कर दिया, यानी कि तीन शून्य से इस मैच को टीम इंडिया ने अपने नाम किया। Bangladesh को तीसरे मैच में 133 रनों से टीम इंडिया ने हरा दिया है और यहाँ पर संजू सैमसन और सूर्यकुमार यादव का बहुत ही बड़ा योगदान रहा। और इस मैच को टीम इंडिया ने अपने नाम इसलिए भी किया क्योंकि सूर्यकुमार यादव की कप्तानी की बात की जाए तो श्रीलंका सीरीज में भी सूर्या ने क्लीन स्वीप किया था और एक बार फिर से यहाँ पर क्लीन स्वीप किया। तो अब सूर्या जो है वो एम एस धोनी से भी आगे हो चुके हैं, विराट कोहली की बराबरी कर चुके हैं। और अगर क्लीन स्वीप की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा जो है वो टी ट्वेंटी में रोहित शर्मा ने क्लीन स्वीप किया है किसी भी टीम को, तो छह बार उन्होंने ये कारनामा किया। और सूर्य कुमार यादव की बात की जाए तो दूसरी दफा उन्होंने ये कारनामा किया। इसके अलावा बात की जाए यहाँ पर संजू सैमसन की, तो संजू सैमसन ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में पहला शतक भी लगाया है। नौ साल का इंतजार जो है वो खत्म किया है और ये तूफानी शतक जो है वो Bangladesh के खिलाफ आया है। साथ ही साथ उन्होंने रोहित का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया। अगर Bangladesh टीम की बात की जाए तो सबसे तेज फिफ्टी जो है वो लगाई थी यहाँ पर रोहित शर्मा ने, लेकिन अब उस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है संजू सैमसन ने। बाईस गेंदों में उन्होंने सबसे तेज फिफ्टी लगाई है। इसके अलावा टी ट्वेंटी की बात की जाए तो टी ट्वेंटी में पहला उनका शतक आया है और दूसरे वो भारतीय बल्लेबाज हो गए हैं जिन्होंने शतक लगाया है, तेज शतक लगाया, यानी कि 40 बॉल में उन्होंने ये शतक लगाया है। इससे पहले अगर बात की जाए तो रोहित शर्मा ने 35 बॉल में अपनी शतकीय पारी खेली थी और सूर्यकुमार यादव की बात करें तो 45 बॉल में उन्होंने शतक लगाया था। तो शतक के मामले में सूर्यकुमार यादव जो है वो पीछे हो गए हैं संजू सैमसन से। लेकिन एक खिलाड़ी जो है वो चर्चा का विषय बना हुआ है, नाम है washington sundar. Washington sundar की एंट्री जरूर हुई, उन्होंने बल्लेबाजी अच्छी की, लेकिन जब यहाँ पर गेंदबाजी की बात आई तो गेंदबाजी से भी यहाँ पर इंप्रेस किया और सबसे ज़्यादा इंप्रेस किया यहाँ पर fielding के तौर पर। फील्डर जिस तरीके से उन्होंने कैचेस लपके और एक कहते हैं ना कि चीते की चाल बाज की नज़र, और washington sundar की fielding पर कोई संदेह नहीं करते, तो ऐसा ही उन्होंने कारनामा किया और अब उन्हें इस सीरीज में impact fielder of the series के Award से भी नवाजा गया। तो उन्होंने यहाँ पर Riyan Parag और Hardik Pandya को भी पीछे छोड़ दिया है। ये दोनों खिलाड़ी हमने देखा है कि भले ही मैच टीम इंडिया जीत गई हो, लेकिन वहां पर अहम योगदान खिलाड़ियों का भी रहा है, खासकर फील्डर्स का भी रहा है। Hardik Pandya ने भी अच्छी fielding की, इसके अलावा Riyan Parag भी अच्छी fielding करते नजर आए। लेकिन सीरीज जो है वो Award मिला है यहाँ पर washington sundar को। washington sundar ने कहा कि ये गर्व की बात है, टीम इंडिया के लिए खेलना हर किसी के लिए किसी सपने से कम नहीं होता है और ये Award मिलना बहुत ही खुशी की बात है। उन्होंने अच्छा कॉन्ट्रीब्यूट किया, उन्हें टीम में मौका मिला, ये बहुत गर्व की बात है। तो washington sundar को जो है इम्पैक्ट फील्डर के तौर पर उन्हें ये सीरीज से नवाजा गया है, यानी कि Award से नवाजा गया है। उन्होंने Riyan Parag और Hardik Pandya को पीछे छोड़ दिया है। तो टीम इंडिया जो है सूर्य कुमार यादव की कप्तानी में अगर बात की जाए तो दो सौ सत्तानवे रन बनाए थे, जो कि एक हम कहते हैं ना फुल नेशन मेंबर के हिसाब से सबसे हाईएस्ट रन है। उन्होंने टीम इंडिया ने अफगानिस्तान को भी यहाँ पर पीछे छोड़ दिया है। अफगानिस्तान ने आयरलैंड के खिलाफ दो सौ अठहत्तर रन की पारी खेली थी और सबसे बड़ा स्कोर था as a full nation member. अब ये रिकॉर्ड जो है वो टीम इंडिया के नाम हो चुका है। इसके अलावा दुनिया भर की बात की जाए तो नेपाल जो है इस में सबसे आगे रहा है। 317 रन की पारी खेली थी मंगोलिया के खिलाफ। और बाउंड्रीज की बात करें तो यहाँ पर टीम इंडिया टॉप पर है, सैंतालीस बाउंड्रीज लगी थी जहां पर 22 छक्के और 35 चौके हर किसी बल्लेबाज के बैट से देखने को मिले थे। तो देखिए इस ओवरऑल मैच को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, कमेंट करके फटाफट से बताइए। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि भी खबर मिस ना होने पाए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।